आज का हमारा पहला कविता है जाग जाग। कवि यहाँ पर झारखंड की जनता को अपने हकों के लिए, अपने अधिकारों के लिए जागने के लिए कहते हैं, जागरूक होने के लिए कहते हैं। इनका हक कोई मार रहा है, हक मारा जा रहा है, इनके अधिकारों पे कोई और कब्जा कर रहा है, इसीलिए कहते हैं कि अपने अधिकारों के लिए उठो, लड़ो, अपने हकों को प्राप्त करो। आपका जो हक है, आपका जो अधिकार है, उसे आप प्राप्त कीजिए। पढ़ते हैं कवि क्या लिखे हैं यहाँ पर। जाग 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 भाई, घुसक मारी अंधार ठेल, पथ बाधा के लाती मसेल, बालिक झटके सागर दहेल, फूके पहाड़ उड़ाए। जाग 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 भाई, जागो भाई लोग, क्यों सोए हो, उठो। गुस्सा के मार से, गुस्सा क्या होता है, मुक्का है ना, मुक्का के मार से अंधेरा को दूर भगाओ। जो अंधेरा आप तुम्हारे सामने छाया हुआ है उसको दूर भगाओ, प्रकाश को लाओ, रोशनी बढ़ाओ। पथ बाधा के लाती मसेल, आप तुम्हारे पथ में जो बाधा है, रास्ते में जो कांटे हैं, जो रुकावटें हैं, उसको अपने पैरों से मसल दो, अपने पैरों से उसको मसल दो, चूर कर दो, अपने रास्ते से हटा दो। बालिक झटके साग, सागर दहे, झटका मारो ऐसा कि सागर में लहर आ जाए, ठीक है, सागर में तूफान आ जाए, ऐसा झटका दो। फूके पहाड़ उड़ाए, और फूंक के पहाड़ को उड़ा दो, ठीक है, ऐसा फूक मारो, ऐसा फूक मारो कि ये पहाड़ जो है, पहाड़ भी उड़ जाए। जाग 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 भाई, हिम्मत करने बोल रहा है, काफ़ी मेहनत करने बोल रहा है, और एक साथ संगठित होकर आग, क्या कहते हैं, अधिकारों के लिए लड़ने के लिए कह रहे हैं। जाग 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 भाई, तोर देखे सिहरे बाघ, तोरा देख सिहरे बाघ, जेठ बने शीतल माघ, धरती फेंके शेष नाग, कुशल बुझ भूरे जाए। जाग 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 भाई, मतलब क्या कह रहा है, तुम्हारे डर से, तुमको देखकर, तुमको देखकर बाघ भी सिहर जाए, मतलब सहम जाए, सिहर जाए मतलब सहम जाए, शपट जाए, तुम्हारे से डर होके वो साइड हो जाए। तुम इतना जोर दहाड़ो कि तुम्हारे डर से सिंह बाघ भी जो है वो सिहर जाए, शांत हो जाए। जेठ, जेठ बने शीतल माघ, जेठ का जो महीना होता है ना, गर्मी का महीना होता है, काफ़ी तेज धूप पड़ती है, ठीक है, काफ़ी गर्मी होती है, उसको बोल रहा शीतल माघ बना दो। पूस माघ, पूस जो महीना था ठंडा का होता है, और माघ का महीना ठंडा से तो उतना ठंडा भी नहीं, उतनी गर्मी भी नहीं, अच्छा रहता है, मीठा मीठा मौसम रहता है कि आपको शीतल लगता है, अच्छा लगता है मौसम। ये वो बोल रहा है कि जो भयंकर गर्मी है जेठ का महीना, वो अपने लिए शीतल माघ बना लो। इतना, इतना तुम प्रहार करो, इतना प्रयत्न करो, प्रयास करो कि तुम्हारा जो गर्मी के दिन है वो तुम्हारे लिए शीतल बन जाए, मतलब तुम्हारा रास्ता सही बन जाए। धरती पे फेंक शेषनाग, कुशल बुझे भूरे जाए। धरती को छोड़कर, धरती को छोड़कर जो शेषनाग है, नाग जो है, वो अपने आप को समझे कि हम अपना जो बिल है वहाँ जाए, वही मेरा भलाई है। मतलब तुम्हारे रास्ते में जो घूम रहा था नाग रूपी जो शत्रु है, दुश्मन है, और तुम तुम्हारा जो तुम्हारे अधिकार को छीन रहा है, इन ये सब जो है, ये सब छोड़ के अपना रास्ता में चला जाए, अपने बिल में जाके समा जाए।
मनुष्य बच्चा वीर तोहू, तोरू देही ओहे लहू, तोहू चिन्हे मिरिग रेहू, सांप सुंदर खाए नाय, जाग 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 भाई। तुम भी मनुष्य का बच्चा है, तुम भी मनुष्य का बच्चा है, तुम्हारे शरीर में भी वही खून है, तुम भी मृग और रेहू को पहचानता है। मृग रेहू क्या है? मछली का प्रकार होता है ना, मृग, मृग कहते हैं ना, मृग और रेहू मछली होता है, कतला मृग रेहू मछली होता है ना। उस तरह से कह रहा है कि तुम मछलियों को पहचानते हो, यहाँ दो नाम दिया है, मतलब कहने का है कि तुम मछलियों को पहचानते हो कि कौन तुम्हारे लिए अच्छा है कौन बुरा है, ये तुमको पता है। तुम भी मनुष्य का बच्चा है, तुम्हारे शरीर में भी वही खून है, वही लहू है। सांप, सांप और छछूंदर तुम नहीं खाता है, सांप और छछूंदर नहीं खाते हो, मतलब जो बुरा चीज़ है, जो खराब है, जो अच्छा नहीं है, उसको तुम नहीं प्रयोग नहीं करते हो, इस्तेमाल नहीं करते हो। ये तुम जानते हो तुम्हारे लिए कौन फायदेमंद है। फिर भी जागो, तुम सोए क्यों हो? उठो, जागो, तैयार हो जाओ और अपने लक्ष्य को प्राप्त करो। आर देरी है तब कथिक, कते पालबे धर्म सतिक, कफन बांध बहरो पथिक, विजय उल्लास छाती फुलाई, जाग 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 भाई। कि अब तुम अब किस लिए देरी कर रहे हो, अब किस लिए तुम देर कर रहे हो, देरी कर रहे हो? कितना धर्म का पालन करोगे, सत्य धर्म का पालन कितना करोगे? धर्म के नाम पे तुमको तो बहा दिया, तुमको तो बेघर कर दिया। कफन बांध बहरो पथिक, अब माथा, माथा में कफन बांधो, सर में कफन बांधो और निकल जाओ अपने मंजिल की ओर, निकलो। विजय उल्लास से छाती फुलाई, मतलब सीना को चौड़ा करके खुशी, खुशी में, हुब में, जोश में निकलो और जाओ, अपने लक्ष्य को प्राप्त करो, जो तुम्हारा अधिकार है उसको गेन करो। ये कहते हैं कवि। क्रांतिकारी भाव का है ये। और कविताओं में खास करके Ankhik geet का जो कविताएं जो क्वेश्चन आएंगे उसमें कविताओं का भाव जरूर पूछेगा कि किस भाव का है। तो इसमें हम लोगों ने बहुत सारा देखा है, कुछ प्रेम भाव है, कुछ श्रृंगार भाव का है, ये देखिए क्रांतिकारी भाव का कविता है, अच्छा है, बहुत सारे भाव हैं, सबको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एखन हमर काने नुपुर, अगला कविता है एखन हमर काने नुपुर। नुपुर क्या होता है बताइए? पायल है ना, पायल को ही नुपुर कहते हैं। कहता है हमारे कान में पायल, पायल क्या आवाज होगा ना, पायल तो कान में जाएगा नहीं, पायल का आवाज जाएगा। क्या बोलता है? एखन हमर काने नुपुर रुनझुन रुनझुन बाजे, एखनु पीपर गछक चहे राजकिशोरी राजे। अभी भी हमारे कानों में पायल का रुनझुन रुनझुन आवाज जो है वो बजता है। अब हमारी मेरे, अभी भी मेरे कानों में पायल की छनकार है, जो पायल की आवाज़ है, घुंघरू की आवाज़ है, वो मेरे कानों में बजता है। अभी भी पीपल, पीपल के पेड़ के नीचे छा, मतलब उसके छाया में, पीपल, पीपल के पेड़ के छाया में राजकिशोरी विराजमान है, वहाँ मौजूद हैं। तुरते गुथल फूलक माला, आखी मिलन भाव, चिर शांति खोजे रूपसी, सहज सुंदर ठाव। तुरंत का अभी अभी का ताजा ताजा बनाया हुआ माला, गुथा हुआ माला उसके हाथ में है। आंखों में मिलन का भाव है, मिलने की आग है, प्यास है। चिर शांति खोजे रूपसी, शांति खोज रही है, चिर शांति है ना, हमेशा का शांति, ये सुख जो होता है बिल्कुल शांत, जिसके सामने दुनिया कुछ नजर नहीं आए, एक दूसरे में खो जाए, ऐसा शांति कि और घर द्वार किसी कोई भी नजर न रहे, दुश्मन शत्रु को भी ख्याल न रहे, हम उसमें मंत्र मंत्र मुग्ध हो जाएं और बिल्कुल भी सारी दुनिया को भूल जाएं। उस शांति की खोज में है ये रूपसी, सहज सुंदर ठाव, आराम से वहां पर बैठी हुई है। जहां प्रेमिक नाला वो है किरण कुमारी लाजे, जहां प्रेम का नाला बहता है, मतलब प्रेम की धारा बहती है, प्रेम की नदी बहती है, किरण कुमारी लाजे, किरण कुमारी वहीं बैठी हुई है लाज से। जहाँ हृदय सिंधु मांझे राजहंसनिक जोड़ा, नव कमल बने मनक मदे, केकर खे कुके के की तटे रहल आमेक बने मोर मयूरी नचे, एखनो हमर काने नुपुर रुंझुन रुंझुन बजे। अभी भी हृदय की समुद्र में, हृदय की गहराई में राजहंसनी का जोड़ा विचरण कर रहा है। जो हंस का जोड़ा है वो उस गहराई में गोते लगा रहे हैं, ओत प्रोत हो रहे हैं। नव कमल बने मनक मध्य, नव कमल जो है, नया नया कमल, नया नया पुष्प खिला है, वो अपने मदमस्त लहर में लहरा रहा है, झूल रहा है। केकर खे कुके, खे खे क्या होता है? क्या शायद ये गधा होता है क्या, या क्या कहते हैं वो, खच्चर, खच्चर, खच्चर होता है क्या? की तटे रहल आमेक बने मोर मयूरी नाचे, माने देखिए आम के बगान में, आम के वन में मोर मयूरी, मोर और उसकी फीमेल जो है मयूर, मयूरी, दोनों नाच रहे हैं, दोनों खुशी मना रहे हैं। एखनो हमर काने नुपुर रुंझुन रुंझुन बाजे, अभी भी हमारे कानों में नुपुर है ना, पायल रुंझुन रुंझुन बज रहा है। ये था दूसरा कविता। बढ़ते हैं अगला कविता की ओर। ई दुनिया का विचित्र खेल, ई दुनिया का विचित्र खेल माने इस दुनिया का अजीब खेल है, विचित्र खेल है। क्या कहते हैं कवि यहाँ पे? ई दुनिया का विचित्र खेल बाचे हिया ओहे जे, इस दुनिया का विचित्र खेल है, यहाँ वही बचता है, यहाँ वही जिंदा रहता है। कौन? लूटे पा जे, जे लूटे पारे भाई, नाक मुंह रगड़े गेले पेट से बेसी नाय। यहाँ पे वही जिंदा रहता है जो लूटने सकता है, जो लूट पाट कर सकता है, दो नंबर धंधा कर सकता है, बेईमानी कर सकता है, वही यहाँ पे बच सकता है। और नाक मुंह रगड़ लीजिएगा, मेहनत कीजिएगा तो पेट से ज़्यादा नहीं कमा पाइएगा, भर पेट कमा पाइएगा, खाना पीना हो जाएगा और कुछ नहीं कर पाइएगा। ठीक है, बेईमानी कीजिएगा तभी आप यहाँ पे सही से रह पाइएगा, और नहीं तो भर पेट, पेट चलने भर हो जाएगा। घटे सुधे कवि कल्पने, साँझ उषाक मेल ई दुनिया विचित्र शान मान इज्जत प्रतिष्ठा चुमे ओकर गौड़। कि साँझ उषा का मेल मतलब कवि का कल्पना में ही जो है ये सब है कि हाँ बहुत अच्छा है, दुनिया अच्छा है, सुंदर है, लेकिन इस दुनिया जो है ना विचित्र है, वो नहीं हो सकता है। शान मान प्रतिष्ठा इज्जत धन दौलत किसका है? उसी का जो बेईमानी करता है। चूमे ओकर गौड़, ने उसके पैरों को चूमता है। शान मान इज्जत प्रतिष्ठा जो अच्छी चीज़ है, क्या कहते हैं, जो उसको महान बनाता है, अच्छा बताता है, वो सब जो है उसी का पैरों को पैरों को चूमता है जो बेईमानी करना जानता है। राज सम्मान सुयस कीर्ति सांझ बिहान भोर, ओकरे गोड़े विश्व सुंदरी लगवे चंदन तेल। राज सम्मान हो, सुयस हो, कीर्ति हो, कीर्ति बखान हो, ठीक है, गुणगान हो, वो सब उसी का हो, चाहे वो शाम हो, बिहान हो या सुबह हो, ठीक है, शाम हो, सुबह हो या भोर हो। सांझ मतलब शाम होता है, बिहान मतलब सुबह होता है, और भोर मतलब सुबह सुबह का समय, सुबह के पहले का लालिमा वाला हाल, ठीक है, वो भोर होता है। औकर गौड़े विश्व सुंदरी लगवे चंदन तेल, उसी के पैरों में, ये विश्व की सुंदरी है, उसी के पैरों में तेल लगाती है। किसका? इसके पास धन होता है, दौलत होता है, और धन दौलत किसके पास होता है? जो बेईमान होता है, जो बेईमान होता है, जो दूसरों को लूट के खाता है और छीन के खाता है। ये था कविता। अगला कविता क्या देखते हैं हम लोग? ई जगते तो ठोर नाय, इस जगत में तुम्हारा ठोर नहीं, इस जगत में तुम्हारा कोई <clears throat> ठिकाना नहीं, ठोर ठिकाना नहीं। ई जगते तो ठोर नाय और नाय, नाय और नाय छोर नाय, इस जगत में तुम्हारा कोई ठिकाना नहीं है, ना उसका और है, ना उसका छोर है, ना किनारा है, ना अगला किनारा है। गावे गावे तोर नामक शोर नाय, तभी तोर जीवन रातिक भोर नाय। गांव गांव में तुम्हारे नाम का शोर नहीं है, कोई तुम्हारा चर्चा नहीं करता है, इसीलिए तुम्हारे जीवन रात में, मतलब क्या कहते हैं, जीवन के अंधेरा में, जो तुम्हारा जीवन अंधेरा चल रहा है, कोई तुमको पहचानता नहीं है, उसका सुबह नहीं हो रहा है, भोर नहीं हो रहा है। ई जगते तर ठोर नाय तो के बुझे भाई, बन पाखी के बोली, धरा सुंदरी मीठा हंसी, चांद सूरज के बात। कि तुम क्या समझते हो भाई, जंगल और पक्षी का बोली, धरती का सुंदर मीठा हंसी, चांद सूरज के बाद, ये तुम्हारे लिए नहीं है। ये सारी चीजें तुम्हारे लिए बिल्कुल नहीं, ये तुम्हारे लिए नहीं है। तुम्हारे लिए वन का, वन पंछी का कोई बोली नहीं है, धरती का मीठा हंसी नहीं है, इस धरती में जो सुंदरता फैली है वो तुम्हारे लिए नहीं है, और ना ही चांद सूरज तुम्हारे लिए है। तो की बूझे भाई, किरणक नाच बदरी कौर टाइम, तो की सुनल है भाई, अनंत सागर डाक, पीपर गाछ तरे काहे योगी, माइक के गोटे देही राख।
तो की जाने भाई चांदन चांदेक आपन इंजोर नाय, मतलब कहता है किरण नाय बदरी कोरटाए, किरण नाच बदरी कोरटाए, किरण का नाच। किरण क्या होता है? देखिए जब बादल आता है इसका मतलब ये नहीं कि सूरज कहीं चला जाता है, सूरज उसके पीछे रहता है और सूरज की जो रोशनी है, जो किरणें हैं, और बादलों के पीछे ही रह जाती है, वो धरती तक नहीं आ पाती, इसलिए हमें दिखती नहीं है। तो ये बोल रहा है कि किरणेक नाच बदरी कोरटाए, बदरी के बादल का जो कोर है वहाँ पे इसका नाच हो रहा है, हो रहा है, उसके पीछे नाच हो रहा है। तो की सुनल है भाई अनंत सागर एक डाक पीपर गाछ तेरे का है जोगी माइक के गोटे देही राख। तुम क्या सुना है अनंत सागर का डाक बुलावा कि पीपल के पेड़ के नीचे योगी जो है पूरे शरीर में, पीपल के पेड़ के नीचे योगी पूरे शरीर में राख, राख क्या होता है? राख जब कोयला जलता है, लकड़ी जलती है तो जो बचता है ना वो, वो राख कहते हैं ना उसको, पांस कहते हैं, राख कहते हैं खोरठा में, और उसको बानी कहा जाता है, ठीक है। तो उसको लगा के भभूत ना, भभूत कहते हैं ना, हम्म, भभूत, भभूत लगाकर क्यों योगी बैठ के तपस्या कर रहा होता है? तो की जाने भाई चांद का अपन इंजोर ना है। क्या तुमको पता है कि चांद का अपना लाइट नहीं है, अपना प्रकाश नहीं है? आप सभी जानते होंगे चांद का भी अपना रोशनी नहीं है, वो तो सूरज के रोशनी से चमकता है। हमें जो चांद दिखता है ना, जो चांदनी दिखती है, वो चांद का अपना रोशनी नहीं है। वो कहाँ से आता है? वो, वो सूरज का रोशनी है। सूरज अभी चूंकि कहीं, कहीं तो गया नहीं है, वो, वो अपना जो घूर्णन गति में लगा हुआ है पृथ्वी के दूसरे छोर पर होगा, ठीक है, वहाँ तो मौजूद है वो, लेकिन जो चंद्रमा है वो सूरज को देख रहा होगा और सूरज का रोशनी चंद्रमा से परावर्तित होकर हमारी ओर आती है तो हमें चांदनी रात दिखती है। समझ में आया? ये बातें हैं, ठीक है। अगला क्या है देखिए हम लोग, आजो तोर दर्शन खातिर, आज भी तुम्हारे दर्शन के लिए, आज भी तुम्हारे दर्शन के लिए, आजो तोर दर्शन खातिर भर आवे आंखी लोर। आज भी तुम्हारे दर्शन के लिए, तुमको देखने के लिए हमारे आंखों में आंसू आ जाता है, आंखों में आंसू भर जाता है। आजो तोर रूपे छटा करे पथ इंजोर, आज भी तुम्हारा रूप का जो छटा है, जो प्रकाश है, जो रोशनी है, वो हमारे रास्ते को रोशनमान करती है, प्रकाशमान करती है, हमारे रास्ते को दिखाती है, पथ प्रदर्शक है। आजो तोर मीठा बोली नौतन जीवन रस, आज भी तुम्हारा मीठा बोली में जीवन का नया रस है, जीवन की कल्पना है, जीवन जीने का उसमें एहसास है। याद मात्र प्रसन्नगात चुवे टस टस, याद मात्र याद करते हैं, याद मात्र करते हैं, मात्र याद करते हैं, सिर्फ याद करने से जो शरीर है, मन है, वो प्रसन्न हो जाता है, वो खुश हो जाता है और खुशी जो है वो चूने लगती है, टपकने लगती है। आज तोर आहटे पानी नतुन जवारक भोर, आज भी तुम्हारे आहट से जो है पानी वो ज्वार उठ जाता है, पानी में हलचल हो जाती है, उसमें लहर आ जाती है, ज्वार भाटा जैसा ज्वार हो जाता है। आज भी तुम्हारी आहट से, तुम्हारी एहसास से। ये था अगला कविता। इसके बाद देखते हैं क्या है नेक्स्ट।
आ, ई कुकुर गुला से रहा होशियार रही होशियार रहिया भाई। अच्छा देखिए बहुत ध्यान से पढ़िएगा इसको। अगला है ई कुकुर गिला से होशियार रहिया भाई। देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा इसको। मैंने इन कुत्तों से, सिंपल लिखा हुआ है, इन कुत्तों से सावधान रहिएगा, होशियार रहिएगा। कौन कुत्ते हैं, किनको कुत्ता कहा गया है, किनका बारे में बताया गया है, हम लोग पढ़ते हैं कविता को तो समझ में आएगा हमें। ई कुकुर गुला से होशियार रहा भाई, नाय तो हाथे कमंडल देही छाय, भीख मंगैतो नून चटाए, बिजली चाबुक देही सटाए, धोती छीन गमछा पिंधाए, शहर दिगे देतो पठाए। इन कुत्तों से, इन दुश्मनों से, इन चालबाजों से सावधान रहना, सावधान रहना। क्यों? नहीं तो हाथ में कमंडल और देही में छाए, मतलब हाथ में पकड़ा देगा कमंडल, शरीर में राख लगा, छाई क्या होता है, राख होता है, है ना, राख पर लगा देगा पूरे शरीर में, भभूत लगा देगा, और मतलब क्या है, तुमको भिखारी बना देगा। भीख मांगे तो नून चटाए, और तुमको भीख मांगने पे मजबूर कर देगा, तुम्हारा जो भी चीजें हैं सब छीन लेगा और तुमको वनवासी बना देगा, साधु बना देगा, जोगी बना देगा। हाथ में कमंडल किसका होता है, साधु का ही होता है ना, जो यहाँ वहाँ मांगते चलते हैं, तो वो बना देगा तुमको। बिजली के चाबुक दही सटाए, माने बिजली का झटका लगा देगा तुम्हारे शरीर में, इतना जो झटका लगेगा जितना बिजली का झटका में लगता है। धोती छीन गमछा पिंधाए, तुम्हारा जो पहनावा है, ओढ़ावा है, धोती, धोती यहाँ इज्जत का सम्मान है, प्रतीक है कि धोती पहने मतलब पूरा शरीर उसका ढका हुआ है, पूरा अंग उसका छुपा हुआ है। गमछा है मतलब उसको आ, क्या कहते हैं, उसका बेइज्जती कर दिया गया, उसका कपड़ा कम कर दिया गया। शहर दिगे दत्तो पठाए, शहर तरफ भेज देगा, जब ही ये निकलो यहाँ से, अपना जो जगह है, जमीन है, जो धन दौलत संपत्ति आपका है, वहां से हटा के आपको शहर तरफ भेज देगा, भीख मंगा देगा भैया, सावधान रहिएगा। शहर दिगे दत्तो पठाए मांग खाए, हाय हाय हाय। दलाल सब एक फेरे, ऊपर दिगे राजू है रे, जमी बारी बेच। दलाल सब के चक्कर में, दलाल जो होते हैं ना, दलाल समझ समझ रहे इसको, दलाल जो होते हैं उन चक्कर में फिर हम पड़ गए ना तो आपको बर्बाद कर देगा, आपका सारा जमीन हड़प लेगा और आपको कुछ नहीं देगा, ठीक है। जमी बारी बेच घोड़ा चढ़े के साधे दिने मोम जराए। और घोड़ा चढ़ने के शौक में मतलब कहने का है कि आपको ऊंचा ऊंचा ख्वाब दिखा देगा, बड़े बड़े ख्वाब दिखा देगा और आपको दिन में ही आपको आपके मोमबत्ती जला देगा। मतलब क्या है, दिन में मोमबत्ती का क्या जरूरत है, लेकिन आपके लिए जला देगा। ये ऐसा कर देगा कि आपको लगेगा कि मोमबत्ती जला के हमको रोशनी दे रहा है, जबकि वहाँ ऑलरेडी रोशनी है। कहने मतलब है कि आपको इतना खुश कर देगा, इतना आपको फुला देगा, आपको इतना चढ़ा देगा किसी चीज चना के झाड़ में कि आपको लगेगा अरे वाह, मेरे लिए सब कुछ कर रहा है, मेरे लिए ये सब कुछ कर रहा है, लेकिन वास्तव में वो कुछ नहीं करेगा।
वास्तव में आपके लिए वो कुछ नहीं करेगा, वो अपने लिए करेगा, अपने स्वार्थ के लिए करेगा, लेकिन आपको लगेगा कि मेरे लिए कर रहा है, है ना। वही कह रहे हैं, ई कुकुर गिला से होशियार रहिया भाई, इन कुत्तों से होशियार रहिएगा, इन चालबाजों से होशियार रहिएगा, इन दुश्मनों से होशियार रहिएगा।